2004 से 2014 तक UPA सरकार के प्रष्टाचा, आतंकवाद, कुशासन और इस गुंगी बेहरी सरकार के अंत के लिए भाजपा ने निर्नायक जंग शुरू की नरींद्र मोधी को भाजपा का प्रधान मंत्री उमीद्वार पुशित किया गया और उनके नित्रत्व में भाजपा ने 282 सीटों पर विजय पता का फेहराई भारत के Lost Decade से त्रस्ट जनता ने परिवर्तन के लिए भाजपा के विजन को चुना और प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी के नित्रत्व में भाजपा सरकार ने भ्रष्टाचार मुक्त नीती और सुशासन से नए भारत को करना शुरू किया और दस साल में ही फर्क साफ है 14 का भारत सुपरफास ट्रेने सिर्फ फिल्मों में देखता था लेकिन 24 का भारत आयोध्या, कट्रा, एहंदाबार, पटना, चेननाई, अम्रितसर जैसे छोटे बड़े 82 शहरों में हाई स्पीड ट्रेने चलते देख रहा है 14 का भारत सिर्फ दिल्ली, कलकत्ता, बैंगलोर में मेट्रो देखता था लेकिन 24 का भारत भोपाल, सूरत, चेननाई, हैद्राबाद, एहमदाबाद, जैपुर, नागपुर, कानपुर, लखनौ, आगरा और पुने जैसे छोटे बड़े 20 शहरों में भी मेट्रो का जाल बिचते देख रहा है 14 का भारत प्रति दिन सिर्फ 12 किलोमीटर हाईवे बनते देखता था, लेकिन 24 का भारत प्रति दिन 28.3 किलोमीटर हाईवे बनते देख रहा है 14 के भारत को आदत थी लटकते, भटकते, अटकते प्रोजेक्ट्स देखने की, पर 24 के भारत को आदत है स्पीड और स्केल की पर चौबस का भारत सीना चोड़ा करके दिखाता है अपना सबसे उंचा स्टाचू, सबसे लंबा सी ब्रिज, सबसे उंचा रेल ब्रिज और सबसे उंची टनल। चोड़ का भारत लंबी लाइनों से परिशान था लेकिन चौबस का भारत अब लगबग सारे काम उनलाइन निप्टाता है। चोड़ के भारत ने स्टार्ट अब शब्द हार्डली सुना था लेकिन चौबस का भारत छोटे-छोटे शहरों में भी स्टार्ट अब्स की भरमार देख रहा है। चोड़ के भारत के पास थे सिर्फ 74 एरपोर्ट्स लेकिन चौबस के भारत के पास 119 एरपोर्ट्स हैं वो भी हर चोटे बड़े शहरों में। चोड़ के भारत में करोणों घरों में होता था धुआं और अंधिरा। लेकिन चौबस का भारत स्वच रसोई में खाना बनाता है, दिन रात जिल मिलाता है। चोड़ का भारत पानी और शोचाले के लिए अकसर पढ़ाई छोड़ देता था, पर चौबस का भारत हर घर जल, हर घर शोचाले की गैरंटी देता है। चोड़ के भारत के पास सिर्फ 10.3 करोड लोगों के पास बैंक खाता था, पर चौबस के भारत में देश के 51.6 करोड लोगों के पास बैंक खाता है। चोड़ का भारत करजा लेकर इलाज कराता था, लेकिन चौबस का भारत जेब में इलाज के लिए 5 लाक रुपए का आयुश्मान कार्ड लेकर गूंता है। चोड़ के भारत में BP Diabetes जैसी बीमारियां भी परिवार की अर्थविवस्था हिला देती थी, पर चौबस का भारत जेनरिक दवाईयां 70 प्रतिशत कम दाम पे पाता है। चोड़ का भारत सिर्फ गरीबी हटाओ के नारे सुनता था। पर चौबस का भारत 25 करोड लोगों को गरीबी से बाहर निकाल चुका है। चौबस का भारत आदी जातियों के गुम नाम नायकों का शौर्यगान कर रहा है। चौबस का भारत पिछडी जाती को बस वोट बैंक समझता था। लेकिन चौबस का भारत विश्व करमाओं को 13,000 करोड के पैकेज से बढ़हवा दे रहा है। चौबस के भारत के पास थे 387 मेडिकल कॉलेज आज के भारत के पास है 706। चौदः के भारत के पास थे 13 IIM आज के भारत के पास हैं 20। चौदः के भारत के पास थे 7 इम्स आज के भारत के पास हैं 22। और हाँ चौदः के कश्मीर में बार बार होता था पत्थरों से वार। चौबस के कश्मीर में बस अफसर, टूरिजम और प्यार। 14 का भारत राम लला के दर्शन करता था टेंट में 14 का भारत भव्यर राम मंदर में 14 के भारत में आपको कितनी कम महिला उद्यमी दिखती थी 14 का भारत मुद्रा लोन, स्टांट अप, स्टार्ट अप लोन्स का अधितर हिस्सा महिला उद्यमियों को प्रधान करता है 14 का भारत कामकाजी महिलाओं को 12 हफ्तों की maternity leave ही देता था पर 24 का भारत 26 हफ्तों की maternity leave का भरोसा देता है 14 का भारत महिला आरक्षन को अटकाए बैठा था 24 का भारत महिलाओं को लोक सभा और विधान सभाओं में 33 प्रतिशत आरक्षन देता है 14 का भारत इंपोर्टिट का गुर्गान करता था 24 का भारत स्वधेशी और आत्म निर्भरता का दम दिखाता है 14 के भारत के अर्थविवस्था दुनिया में सबसे कमजूर पांच में से एक थी आज टॉप पांच में से एक है और अब तीसरे नंबर पर आने की तैयारी में है 14 के और 24 के भारत में सिर्फ सरकार का अंतर नहीं है अंतर है नीति का, नियत का और नित्रत्वका 10-12 साल पहले के मोबाइल फोन्स को याद करिए तब आउटडेटेड फोन की स्क्रीन गड़ी-गड़ी हैंग हो जाती थी चाहे आप स्क्रीन को कितना भी स्वाइप कर ले चाहे दितने भी बटन दबा ले असर कुछ होता ही नहीं था और ऐसी ही स्थित्यू समय सरकार की भी थी उस समय भारत की अर्थ व्यवस्ता का या कहें या तब की सरकार ही हैंग हो गए वाले मोड में थी और हालत तो इतना बिगड़ चुका था रिस्टार्ट करने से कोई फायदा नहीं था बैटरी चार्ज करने से भी फायदा नहीं था बैटरी बदलने से भी फायदा नहीं था 2014 में लोगों ने ऐसे आउटडेटेड फोन को छोड़ दिया और अब हमें हमें सेवा करने का उसर दिया इस बदलाव से क्या हुआ, वो भी साम दिखता है। पर देश के विश्वास का। हर कैरंटी साकार, मोधी सरकार फिर इस बार।